गौतम बुद्ध के जन्म भइल रहे पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व में।
हेलो दोस्त, रिवीजन competitive classes के यूट्यूब चैनल पर आपका एम के Chakarwarti स्वागत करता है। और आज टॉपिक लेकर के आए हैं बौद्ध धर्म। देखिए, तो इसको शुरू करने से पहले एक लाइन का पंक्ति है, जरा सुनिएगा। है प्रीत जहाँ की रीत सदा, है प्रीत जहाँ की रीत सदा, मैं गीत वहाँ का गाता हूँ। daudnagar का रहने वाला हूँ, daudnagar की बात सुनाता हूँ। तो देखिए, आज <clears throat> गौतम बुद्ध के बारे में इनको यहाँ लिखा हुआ है कि गौतम बुद्ध का जो जन्म हुआ था कौन सा देश में हुआ था, थोड़ा सा इसको हम बताना चाहते हैं। थोड़ा सा कैलेंडर को उतारिए। गौतम बुद्ध के बारे में बताने जा रहे थे। सबसे पहले देखिए कि इनका जन्म जो हुआ था नेपाल देश में। किस देश में हुआ था? नेपाल देश। नेपाल देश है कहाँ पे, जरा ध्यान दीजिए कि आप इंडिया के मैप अगर देखते हैं तो यहाँ पे आता है, ये भारत का आपका नक्शा है, और इसी में देखिए यहाँ पे एक जो है नेपाल देश है। क्या है? नेपाल देश। ये सटा हुआ है जो आपको उत्तराखंड और उत्तर प्रदेश, इधर आपका बिहार है, इधर आपका पश्चिम बंगाल थोड़ा सा, और सिक्किम, इतना सारा स्टेट से आपको जो है सो नेपाल सटा हुआ है। कभी-कभी पूछ लेता है कि नेपाल जो है से किस किस देश से, किस किस राज्य से भारत को कौन-कौन से राज्य से सटता है। तो यहाँ से बताने का मकसद ये नहीं है कि हम्म, किस, चलिए हम, हमको बहुत जानकारी है चाहे और कुछ है। एग्जाम और भी एग्जाम के व्यू से थोड़ा सा ध्यान दीजिए, जहाँ जहाँ आपका क्वेश्चन बनेगा वहाँ वहाँ हम आपको हिंट करते जाएंगे और आप लोग वीडियो देखिएगा, ज़रूर आपको उससे क्वेश्चन बनेगा और उम्मीद करते हैं कि जो बताएंगे बिल्कुल आपको दिमाग में घुसेगा। तो अभी हमने बताया कि नेपाल देश से हैं और यहीं से नेपाल देश जो है, नेपाल में जन्म हुआ था इनको, और यहाँ से ही चल करके आप देख रहे हैं कि ये सटे हुए हुए आपका अपना कौची है, बिहार है। और यह बिहार, आप यहाँ से जब बिहार के नक्शा देखते हैं तो यहाँ देखिए आप बिहार का नक्शा, ये छोटा सा जो आप देख रहे हैं नक्शा बिहार का, ये गुलाबी कलर का, यही जो बिहार है आपका, यहाँ पे बिहार है। ये बड़ा में दिखाया गया है और पूरा जिला को दर्शाया गया है बिहार को। तो इसमें देखिए कि जब बिहार में आए तो बिहार में आए तो कौन सा जिला में आए? तो बिहार में आए, आप यहाँ देखिए गया जिला, गया जिला में ही एक आता है, यहाँ पर ध्यान देते होंगे, देखिए यहाँ पे बोध गया है। अगर आप देखे होंगे, देख रहे होंगे तो ठीक है, नहीं अगर दिखाई देता है तो आप अगर सही में कंपटीशन का तैयारी करते हैं तो आप जिस रूम में रहते हैं, जहाँ पे रहते हैं, तो आप इंडिया का मैप, वर्ल्ड का मैप, एक बिहार का नक्शा, ये सब आप वहाँ पे चिपका दीजिएगा तो मैप से पढ़ने में बिल्कुल आसान पड़ेगा। तो आप देख रहे हैं यहाँ पे बोध गया जगह है, यहीं पे एक जो है सो निरंजना नदी के तट पर बोधि वृक्ष के नीचे उनका जो है से ज्ञान प्राप्त हुआ था। तो चलिए अब इसको हम हटाते हैं थोड़ा सा, अब आ-, ठीक है। तो अभी हम आप लोग का दिखाएं कि नेपाल देश कहाँ पे है, कहाँ से कौन सा राज्य सटा हुआ है बिहार का, और वहाँ से चल कर के आते हैं कहाँ पे, हम्म, बोध, बिहार में बोध गया। चलिए वहाँ पे जब आते हैं तो शुरुआत देखिए, इन गौतम बुद्ध का जो जन्म हुआ था पाँच सौ तिरसठ बीसी। बीसी के मतलब होता है कि ईसा पूर्व, कौची ईसा पूर्व होता है। तो, तो जन्म इनका हुआ था पाँच सौ तिरसठ बीसी में जन्म हुआ था और चार सौ तिरासी बीसी में इनको मृत्यु हुआ था। चलिए अब यहाँ पे आते हैं। तो इनका जन्म देखिए कपिल वस्तु के लुम्बिनी, लुम्बिनी वन में हुआ था, यानी गांव कहिए। और वहाँ पे एक जो है से इनके पिता जो, जो थे राजा थे, क्या थे वहाँ पे राजा थे। और इनके पिताजी के जो ना, पिताजी का नाम था सूर्योधन, जो कपिल वस्तु के राजा थे। इनका जो मृत्यु जो हुआ था, हुई थी चार सौ तिरासी बीसी में, वो कहाँ पे हुई थी आपका कुशीनगर। कुशीनगर कहाँ पड़ता है आपका यूपी में, कहाँ पे यूपी यानी कि उत्तर प्रदेश। वहाँ पे इनके खाना में शुगर का मीट जो है से उस महिला के द्वारा गलती से खिला देने से वहीं पे उनका जो है से मृत्यु हो जाती है।
वहाँ के भी तत्काल मुख्यमंत्री राजपाल।
तो वहाँ पे अभी जब यूपी के बात आता, बात आता है तो वहाँ पे अभी तत्काल उन जो है सरकार जो है बीजेपी का है, भारतीय जनता पार्टी, और वहाँ के मुख्यमंत्री हैं योगी जी, और वहाँ के अभी राज्यपाल आनंदीबेन पटेल हैं, पटेल हैं। तो चलिए आगे जैसे जैसे आएगा वैसे वैसे क्वेश्चन हम आपको अराइज करते जाएंगे। देखिए बचपन का नाम इनका सिद्धार्थ था, वंश जो शाक्य वंश के थे, पिता का नाम शुद्धोधन अभी बताएं, माता का नाम महामाया। अब देखिए माता का जो नाम महामाया हुई, इनका बचपन में ही इनकी माँ जो है से डेट कर गई थी। तो माँ को डेट कर जाने की वजह से इनकी मौसी जो है लालन पालन सारा कौन किए, मौसी किए, जो उनके बीमाता या वही मौसी कहलाए, जो उनका नाम क्या था आपका प्रजापति गौतमी कहलाए। क्या कहलाए? प्रजापति गौतमी। और पत्नी का नाम यशोधरा। पत्नी का नाम क्या था? यशोधरा। जरा ध्यान दीजिए कि जब वहाँ से वो चलिए आगे देखते हैं फिर कि पत्नी का नाम यशोधरा, पुत्र का नाम इनका क्या हुआ? राहुल। और चचेरा भाई कौन थे? देवदत्त थे। कौन? देवदत्त। तो ये जो गृह त्याग को क्या कहते हैं? महाभिनिष्क्रमण। महाभिनिष्क्रमण जब गृह त्याग किए थे, गृह त्याग करने का मकसद ये था कि जब ये बचपन में जब इनके पिताजी राजा थे तो मैंने एक कहानी है जो भी कुछ एक मतलब साधु महात्मा से जब इनको दिखाया गया था तो वो कहे थे कि ये राजा नहीं बनेंगे, एक बहुत बड़ा महात्मा बनेंगे। तो इनको पिताजी काफ़ी मनोचिंतित रहते थे कि एक ही लड़का है, राजपाट कौन, राजपाट कौन संभालेगा। तो और ये जहाँ भी रहते थे अकेले जो है से मतलब सो एनी टाइम सोच में ही लगे रहते थे। तो सोचते सोचते इनके पिताजी काफ़ी चिंतित रहते थे, ना किसी से हंसना ना किसी से बोलना। इसको हंसाने के लिए, इनको मन लगाने के लिए नृत्यंगना मतलब कभी-कभी इनको, उम, उम, वो अपना करवाते थे ताकि इससे भी खुश रहें, चाहे जो भी कुछ हो। तो फिर भी ये अपना सोच में ही रहते, कुछ बचपन से ही इनका अलग सोच रहता था। जब उनका बेटा राहुल हुआ और जब उनतीस साल के जब हुए तो ये बिना कहे, बिना कहे वहाँ से निकल दिए और आए वहाँ से नेपाल से और आ गए अपना बिहार में। बिहार में जाते हैं तो एक पहला गुरु अलाम कलाम मिलते हैं, अलार कलाम। तो उनसे मुलाकात होती है, कुछ, कुछ उनसे शिक्षा लेते हैं और फिर वहाँ से वो निकल देते हैं और चल आते हैं कहाँ पे, गया। गया जगह, गया जिला में एक बोध गया जगह है, वहाँ पे आते हैं और ये अपना जो है सो स्थान ले लेते हैं। स्थान लेने के बाद जब इनको पत्नी को जब पता चलता है कि वो चले गए, तब वो कहते हैं कि अगर उनको जाना ही था तो एक बार हमको बता देते, हम उनको नहीं रोकते। क्या करते, हम उनको नहीं रोक, रो-, मतलब नहीं रोकते जाने से। तो जब उनसे पूछा जाता है तो कहते हैं कि जब हम अगर गार्जियन को, हम अपना परिवार को बताते, चाहे बेटा हो चाहे पत्नी हो चाहे पिताजी हो, तो परिवार के मोह त्याग में हम घर से नहीं निकल पाते और मेरा जो सपना था, मेरा सोच था, वो हम अपना एम, एम को नहीं प्राप्त करते। चलिए अब यहाँ पे आते हैं, फिर वहाँ देखते हैं कि गृह त्याग को क्या कहते हैं, महाभिनिष्क्रमण। और इनका सारथी का नाम क्या था, चना। एक चीज और देखिए यहाँ पे क्वेश्चन कैसे अराइज होता है कि सारथी का नाम महात्मा बुद्ध का क्या नाम था, चना। और घोड़ा का नाम क्या था, कथक था। घोड़ा का नाम क्या था, देखिए एग्जाम के व्यू से अगर देखा जाए तो चार गो घोड़ा जो है बहुत बार पूछा गया है, यही चारों में से पूछता है और हम लोग जो है मिस करते हैं एग्जाम में जाकर के। कभी कथक मार देते हैं, सिकंदर के पूछता है तो चेतक मार देते हैं। तो जरा आप लोग ध्यान दीजिएगा कि घोड़ा का नाम गौतम बुद्ध के कथक था और सिकंदर के घोड़ा का नाम बु-, बुकेफला।
और महाराणा प्रताप के घोड़ा का नाम क्या था? चेतक। और झांसी की रानी का घोड़ा का नाम क्या था? पवन नाम था। और बाबा भारती के घोड़ा का नाम क्या है? सुल्तान है। तो इस पे आप ध्यान दीजिएगा, एग्जाम ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट मतलब वी वी आई क्वेश्चन है। आगे चलते हैं कि इनका जन्म का प्रतीक क्या है? कमल या साढ़। पूर्व जन्म का प्रतीक था इनका हाथी और मृत्यु का प्रतीक क्या है?
स्तूप।
धर्म परिवर्तन। बुद्ध के प्रथम उपदेश सारनाथ के मृगवन में अपने पांच पु-, साथी को दिए। कितने दिए? पांच साथी को दिए। जो पहला साथी जो कहलाए कौंड्य, दूसरा आरसंगी और तीसरा जो आपका है वतपीय यानी वतपा, और चौथा को महामना और पांचवा को भादिया या आद्या, जो भी कहते ये आता है कभी कभी, दोनों में से कोई एक रहेगा, याद रखिएगा। अब उसके बाद देखिए बुद्ध के समय, बुद्ध के समय महाप्रवक्ता कौन थे? कालदेव और ये कौंड्य कहलाए। दो, यही दोनों आपको कौन सी थे, मतलब कि प्रवक्ता थे उस समय। बौद्ध धर्म में प्रवेश को दीक्षा देना क्या कहलाता था? प्रज्ञा कहलाता था। क्या कहलाता था? प्रज्ञा। बौद्ध धर्म के संगठन को क्या कहते थे? संघ। क्या कहलाता था? संघ कहलाता था।